Hello people, welcome back to my cooking blog. और आज हम बना रहे हैं matar ki Khachori. अब जब मटर का सीज़न है तो मटर की कचौड़ी भी ज़रूर बनाएंगे, तो एकदम खस्ता सा कचौड़ी बनेगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, सारा टिप्स एंड ट्रिक्स बताएंगे, हमको कहाँ प्रॉब्लम हुआ था आपको नहीं होगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मटर लेंगे, इसको कोर्स ग्राइंड करना है, मतलब दरदरा पीसना है, पूरा पेस्ट नहीं बनाना है, ठीक है। और जब ये पिस जाएगा तो फिर एक कढ़ाई में घी या तेल डालेंगे, जीरा चटकाएंगे उसमें। अब एक पिंच हल्दी डालेंगे ताकि अदरक मिर्च का कुटा हुआ पेस्ट अच्छे से भूने और कढ़ाई में वो चिपके भी नहीं और छिटक के आपके ऊपर भी ना आए, ठीक है। अब डालेंगे चॉप किया हुआ प्याज। तो प्याज को अच्छे से चॉप करना है, महीन एकदम। उसके बाद से इसको ट्रांसलूसेंट होने तक भूनना है। यहाँ पर नमक और कोई भी मसाला हम लोग नहीं डालेंगे। अब डालेंगे हम लोग का मटर का पेस्ट और इसको स्लो फ्लेम पे या फिर मीडियम फ्लेम पे आपको भूनते जाना है जब तक इसे पानी ना सूख जाए। फिर डालेंगे हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, काला नमक, सादा नमक, अमचूर पाउडर और हींग एकदम लास्ट में डालना है ताकि इसका स्वाद भी मेंटेन रहे और खुशबू भी एकदम बरकरार रहे। फिर लास्ट में डालेंगे चॉप किया हुआ धनिया पत्ती और अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको ठंडा होने के बाद बॉल बना लेना है। और अब हम लोग लगाएंगे डो। तो यहाँ लेंगे हम आटा, इसमें दो बड़ा चम्मच मोयन डालना है और थोड़ा सा नमक डालेंगे। यहाँ पे हम अजवाइन डालना भूल गए थे, तो जब मिक्स कर लिए फिर याद आया, तो अब अजवाइन क्रश करके डाल लेते हैं और अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है, एकदम हार्ड डो नहीं लगाना है और ना ही ज़्यादा नरम लगाना है। तो ज़्यादा अगर हार्ड लगा दोगे तो वो तेल में जाने के बाद कचौड़ी आपका फट जाएगा और अगर सॉफ्ट लगाओगे तो कचौड़ी बहुत सारा तेल एब्जॉर्ब कर लेगा। तो इस बात का ध्यान रखना है। डो को पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ना है। तो अभी ये आपको हार्ड लग रहा होगा, लेकिन रेस्ट होने के बाद ये सॉफ्ट हो गया था। तो यहाँ पर हम कटोरी बना लेते हैं। फिर इसमें एक मटर का मिक्सचर रखेंगे जो बॉल बना के रखे थे, और इसको अच्छे से पैक करना है ताकि इसका मसाला बाहर ना आए। और इसको हम लोग को बेलना नहीं है, एक्स्ट्रा जो रहेगा वो निकालने के बाद हाथ से ही प्रेस करना है, हथेली के बीच में रख के, और थोड़ा सा बड़ा कर लेना है। फिर मीडियम हॉट ऑयल में इसको डालेंगे। तो एक बार में चार से पाँच हम लोग बनाएंगे और इस टाइम पे गैस का फ्लेम एकदम स्लो होना चाहिए। स्लो में ही ये फूलता जाएगा और खस्ता होता जाएगा। तो अब हम लोग यहाँ निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना फूला फूला है। तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। खाओ पियो खुश रहो।